और 10 साल जो पुरानी यादें थी हमारी वो हो गई हैं ताज़ा। जो अजमल के साथ हुआ था वो हुआ है शाहीन के साथ। बैटिंग परफॉर्मेंस बहुत अच्छी थी, तब भी बहुत अच्छी थी, अब भी बहुत अच्छी है। तब माइक हसी ने हमें पकड़ के फंडा था और अब हमें फंडा है पकड़ के वेड ने, मैथ्यू वेड शायद।
इन सब बातों में एक अच्छी बात भी है कि तेरह को, तेरह नवंबर को सैटरडे को एक इवेंट होने जा रहा है, प्राइवेट म्यूजिक नाइट, जहाँ पे आ रहे हैं नादिर अली द प्रैंकस्टर, आबिद रोही और
उस्मान खान गोरी
पे आ रहे हैं। इन सब की वहाँ पे परफॉर्मेंसेस हैं और बड़ा एक डिसेंट, एक बड़ा एक अच्छा सा माहौल वहाँ पे होगा। और इस चीज़ की गारंटी है, अगर आप लोग भी उस इवेंट में शिरकत करना चाहें तो यहाँ पे जो नंबर है वो चल रहा है, कराची में ये इवेंट है, इस नंबर पे कीजिए राब्ता, वो आपको बताएंगे पूरी डिटेल्स।
बैटिंग परफॉर्मेंस हमारी माशाल्लाह तब बहुत अच्छी थी, 191 स्कोर था आई थिंक सो, 189 था शायद, और अब भी बहुत अच्छी थी, मगर इससे अच्छी मज़ीद हो सकती थी। जो सेकंड लास्ट ओवर था उसमें से बने हैं 3 स्कोर, सो वो अगर 15 स्कोर होते तो हमारा जो स्कोर है वो 180 अप से अबव हो जाता। चलो हम बैटिंग पे बात नहीं करते, बैटिंग लाइन बहुत अच्छी थी, हर बंदा सही खेला, फ़खर सही खेला, ठीक है, बाबर सही खेला, रिजवान सही खेला, हफीज़ और शोएब मलिक पे हम बात नहीं करते क्योंकि वो दो प्लेयर्स हैं ही नहीं फास्ट ना खेलने वाले। पता है हमें कि उनको 5-6 बॉलें चाहिए होती हैं फॉर स्टेबिलिटी। जो आसिफ है, आसिफ ने आज मारी है चवल बहुत बड़ी, बंदा कहे तो आया आके पहले तो पहले आके तो एक दो बॉल्स खेल लेना फिर छक्का मार ली, नहीं उसने आते साथ ही आते साथ ही पहले आओ बॉल को देखो और समझो। आपने आपने जी आते साथ ही जी शॉट। बैटिंग लाइन फिर भी बहुत अच्छी थी, वेरी इम्प्रेसिव, अपनी वो यूजुअल फॉर्म से अच्छा खेले हैं आज, बहुत अच्छा खेले हैं और फास्ट भी खेले हैं, ठीक खेले हैं, उनसे मुझे कोई शिकवा नहीं है। अब आते हैं बॉलिंग और फील्डिंग। बॉलिंग और फील्डिंग में बेड़ा गर्क है pakistan का। हम world cup के स्टार्ट से बकवास ना कर रहे हैं। आपका जो बॉलिंग स्क्वाड है वो फारिग है, पर कोई सुनने वाला नहीं है। टीम में हसन अली की कोई जगह नहीं थी, नथिंग, नो प्लेस। टीम में हारिस रऊफ की कोई जगह नहीं थी, नथिंग, कोई जगह थी नहीं उसकी, उसे टीम में रखा है क्यों, I don't know. Mohammad Amir बाहर बैठा हुआ है, क्यों? सिर्फ इसीलिए कि उसके मैनेजमेंट से फटे हैं। मोहम्मद आमिर टीम में क्यों नहीं था? वहाब रियाज टीम में क्यों नहीं था? मोहम्मद उमैर टीम में क्यों नहीं था? एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जिनके जवाब किसी के पास नहीं है। अब आते हैं हसन अली को सबसे ज़्यादा स्कोर पड़ा है, 4 ओवर में 44 score, 44 runs in 4 overs and a catch drop. Catch drop करना, कैच ड्रॉप का मैं क्या कहूँ, कैच ड्रॉप के बाद मैच का बेड़ा गर्क हो गया था। हम शाहीन को नहीं कहेंगे कि जी शाहीन ने जी तीन छक्के क्यों खाए, ये क्यों किया, वो क्यों किया। शाहीन शाह अफरीदी को कैच के बाद के बाद जब पहला छक्का जब पड़ा था वो अपना दिल हार बैठा था। कैच के बाद ही वो फारिग हो गया, उसका दिल उठ गया था। इतना अच्छा चांस, इतना अच्छा चांस कि उनकी पार्टनरशिप ब्रेक होने का, एक नया बंदा आना था वो खेलने के लिए गरीब पे, और बॉल होनी थी दोबारा से, बॉल में बीट होनी थी, और मैच बहुत अच्छा जाना था, फंस जाना था, मजीद फंस जाना था मैच। पर जो कैच ड्रॉप हुआ है ना, वो गेम का टर्निंग पॉइंट था। ये कमेंटेटर ने वहाँ बैठ के छः से सात दफ़ा कह दिया कि ये कैच ड्रॉप, उस पॉइंट पे कैच छोड़ना सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है। और मैं इसे क्या कह सकता हूँ आपको कि खेल है, हार जीत होती रहती है, भाई होती है, मगर कुछ तो करो। लास्ट बट not least, तीन रन आउट्स मिस हुए हैं। तीन रन आउट्स, बाकायदा रन आउट्स थे, प्रॉपर रन आउट्स थे, मिस हो गए। पाकिस्तानी टीम जब से बनी, हमने अपने बड़े बड़े कोच ना बदले, इन्वेस्टमेंट की, पैसा लगाया, हमारे जो रन आउट्स हैं वो ठीक नहीं हुए। चाहे वो 2010 की टीम है, चाहे 2005 की टीम है, चाहे 2015 की टीम है, चाहे 2021 की टीम है, रन आउट्स करने में हम लोग फुद्दू हैं, जो सीधी बात है। कैच, अच्छे अच्छे कैच भी हुए, आसिफ ने कैच ना पकड़ा और फ़खर ज़मान ने कैच ना पकड़ा, और हारिस रऊफ का कैच बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा कैच था। हसन अली का कैच इजी कैच था, बट बहुत इजी कैच था, और वो कैच ड्रॉप हो गया। शादाब खान ने इतनी अच्छी बॉलिंग की, क्या फ़ायदा हुआ भाई? मैच हारते मज़ा आता कि आखिरी ओवर में आठ नौ स्कोर है, वो पड़ गया, ठीक है, मैच हारते इट्स ओके। अभी एक ओवर पूरा पड़ा हुआ था तो हार गए। हम शुरू से कह रहे हैं, ठीक है, जब से स्क्वाड बनना है, पाकिस्तानी अवाम कह रही है, हम हमसे मुराद पाकिस्तानी अवाम कह रही है कि ये अपने बॉलर्स बदलो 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 बदलो, आमिर क्यों नहीं है, आमिर क्यों, आ, भाई आमिर क्यों नहीं है टीम में, या आउट ऑफ फॉर्म था वो। पीएसएल में उसकी गेम बहुत अच्छी थी। बैटिंग लाइन हमारी बहुत स्ट्रॉन्ग है, बहुत स्ट्रॉन्ग है। आप पिछला कोई मैच भी उठा के देख लें, हम लोग अगर जीतते हैं because of batting. Babar Azam form में है, रिजवान फॉर्म में है, और फ़खर ज़मान कह लो कि अब इस मैच का वो अगले दो साल फिर खाएगा बैठ के। उसने जो आज परफॉर्मेंस दी है उसका वो अगले दो तीन साल तो खाएगा। जैसे वो चैंपियन ट्रॉफी वाली हंड्रेड का सेंचुरी का अभी तक खा रहा है, इस तरह वो इस हाफ सेंचुरी का भी खाएगा। ये मुझसे आप लिखवा लें अभी, ज़्यादा बात नहीं करूँगा। अल्लाह हाफिज़, pakistan जिंदाबाद।